नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं जार्खंड की परिवहन परनाली के बारे में तो जार्खंड की परिवहन परनाली को जो डिसकस करेंगे उससे पहले एक छोटी सी न्यूज है जो आप सभी को दे दो कि जो जार्खंड सीजियन क एकजाम फॉर्म भरने का जो डीड़ था उसमें एक महीने की व्रिधि कर दी गई है चुक्त वह जो सारे राच्योष्ट, सुक्रम, चारी वगएर लोग है हर्ताल पर है कर्दिते हैं इसके वज़ेद से आवासिये नहीं बारा तो आवासिये नहीं बन बने बने के कारण ही ए आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है कि तयारी को आपने बहुत अच्छे से कर लिजिए तो इसी वजह से मैंने जो तर्यारी पहले जो ठीट था वह आप तो डिफरेंट वे में करेंगे अब हम अबने एक बुक लिस्ट आपको बताया था कि चारखंड का जो सबसे बैस्ट बुक मुझे लगा था अब तक का उडान पब्लिकेशन का नया जो आया सब्सक्राइब तो यह जो मैंने कंटेंट लिया और आज कर टॉपिक है चारखंड की परिवहन पर नाली तो कभी किया हुदा ना कि आप जनरली लोग कुछ-कुछ ऐसे टॉपिक है जिससे परिवहन पर नाली जलवायू आपका और क्रिसी मिट्टी यह सब टॉपिक से लोग छूट जाता है कोश्चन अगर आता है तो तो आपको एक्जाम में जो छूटे वे कोश्चन से उन सब को पकड़ना है ना बाकी लोग तो सब पकड़ ही लेंगे जनरली जो नॉर्मल नॉर्मल सब्जेक्ट है वो तो सब आदमी सब लोग पकड़ता है आप वैसे चीज़ को पकड़ो जो कोई और नहीं पकड़ता है तो परिवहन परनाली एक जो अन पॉपुलर है लोग इसको उतना ध्यान नहीं देते हैं बट इन सब चीज़ों को भी हम लोग ध्यान देंगे तो आज हम लोग ज होता है ढपरिवहन लेकिन वह जल परिवहन फिलहाल यहां नहीं एक प्री छोड़के यह दोनों हम लोग टीनों है तीनों करेंगे तो सबसे पहले हम thought परिवहन सब करेंगे देर फिल डिसकास रेल सटेट है भी सडक्र करनेका बाद नहीं हम लोग जो सडक परिवहन परनाली से संबंधित कोश्यंसुं भी लिखेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि हमने जो पढ़ा तो वह हम बना पार है है या नहीं कितना इंपॉर्टेंट है वह मैटर करता है जब आप सेट लगाते हैं पढ़ने के बाद तो आपके दिमाग में भी छपता है इसके बाद मैं आपको अलग सा झतेट दूँगा जो मिक्स्ट रहेगा अभी तो फिलाल पर परिवहन परनाली का सेट दूँगा लेकिन बाद में वह भी बना रहा हूं अभी सेड़ बना रहा हूं मॉप मॉक टेस्ट के लिए मिक्स्ट मॉक टेस्ट जिससे आपको क्विच टैप का करूंगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं जारखंड की परिवहन पर नाली को डिस्कस करेंगे तो सबसे हैं सबसे पहले हम लोग सड़क परिवहन पर नजहर डालता है तो सबसे पहले अंगे दिसकस करेंगे सबसे पहले जब हम लोग कुछ डिसकस कर रहे हैं तो सबसे पहले यह जाना जरूरी है कि आखिर यह नेशनल हाइवे होता क्या है तो नेशनल हाइवे क्या होता है एक से अधिक राज्यों को जोड़ने अथवा एक ही राज्य के अत्यांत महत पुर्ण मार्ग यानि अगर जै आएसे अगर राज्य मार्ग होंगे कुछ आइसे रोड होंगे सड़क होंगे जिसको सरकार जो है चाहेगी कि यह एनेश बना दिया जाए नेशनल हाइवे बना दिया जाए जो दो मुख राज्यों को जोड़ती हो या फिर एक ही राज्य के अंतरगत दो जिस्टिक को जिल कैसे तो यह जुँ है और राज्य सरकार केंदर सरकार से बात करके और यही बाते लिखी गाई है कि एक से अदिक राज्यों को जोड़ने अद्वा एक ही राज्य के अन्त महत्वपौन मार्गों को जोड़ने मार्ग को राष्टिय राजमार्ग के लिए सडकों का जह राज सरकार किया जाता है तथा केंद्र उसे सहमति आपने जता देता है और उसे राष्टिय राजमार्ग었던 कर दिया इसफा राश्ति राजमार का मालो जैसे माल वारी से हजारी भाग जाना है बहरा गोड़ा गजो वहरा गोड़ा आप बात करते हैं जारकंड में कुल कितने राश्टिय राजमार्ग है कि जब आप बात कर लिए तो जारकंड में जो राश्टिय राजमार्ग है टोटल 24 नेशनल है कितने 25 वेंटिफाइब लगता है कि जारकंड राज में 25 25 राश्टिय राजमार्ग है कैसे याद करना 24 डिस्टिक है एक जाता है यहां से याद रखना 24 डिस्टी के एक जाता है 25 राश्टिय राजमार्ग है और 25 राश्टिय राजमार्ग की कुल लंबाई जो है 2661.8 किलो मिटर है ठीक है धारखन राज में 25 राश्टिय राजमार्ग है जिनकी कुल लंबाई 2661.8 किलो मिटर इसके लंबाई है चलिए तो हमने यह डिसकस किया राश्टिय राजमार्ग की लंबाई कितनी है यह important point है आपको याद रखने माला कि छारखन में कुल 25 राश्टिय राजमार्ग है जिनकी लंबाई 2661.8 किनो मिटर है अब छारखन का जो सबसे लंबा राश्टिय कोलते हैं एनेज वो कौन सा है एनेज 33 जो है चारखंड का सबसे लंबा लंगेस्ट नेशनल हाइवे है जिसकी लंबाई टोटल 333.5 किलो मिटर है और यह जो नेशनल हाइवे होता है काफी इंपोर्टेंट होता है किसी विराजी के लिए तो चारखंड का जो 37 रेखा जिसे कहा गया है नेशनल हाइवे 33 को ज़ारकंड में सरवाधिक जीलों से होकर गुजरने वाला राश्टि यह राजमार्ग जो है एन्नेच 33 ही है और यह च्छ से जीलों से कुल 25 नेशनल हाइवे हैं अगर आपसे यह पुछ दिया जाए कि जार्कन राज में कुल लंबाई कितनी है नेशनल हाइवे की तो आपको बताना होगा का 2,661.8 किलो मिटर अगर आपसे यह पुछा जाए कि जो लॉंगेस्ट नेशनल हाइवे है इन दे स्टेट ऑफ छार्कन वह कौन है यह पूछा जाए कि नेशनल हाइवे 33 की लंबाई कितनी है तो आपको बताना होगा 333.5 विरो यानि 3393.5 किलो मिटर अगर उचलिया जाए यह भी हो सकता है पुछते की जहारकन की कौन सी नेशनल हाइवे को जीवन रखा कहा जाता जहारकन की देर आपको आंसर नाशनल हाइवे 33 चलो यह पूछ सकता आप से कि नैशनल हाइवे 33 जो है किन-किन जीलोंसे कुण-खुन से जीलों से गुजरती यह भी आपको जानना जरूरी है जैसे से बहरागोरा तक जाती है यहीं कहाँ हैं बाध से निकलती हैおお one trip second डिस्टिक में आती है Lead Up our there to go राघ्षी के बाद ये खुजती में खूूंटी तो चौंटी जो हैं पूंटी सराइक लाग हरसावा है सराइक लाग को कि पहरागोरा पहुंचती जो की पुर्वी सीव की सिंभूjek में परता है उसके बाद सराइक हेलाखर सावा दूसरा डिस्टीग खुंटी तीसरा डिस्टीग को बाद आ जाए राची चौथा डिस्टीग पांचवा डिस्टीग रामगड रामगड के बाद फाइनिली हजारी बाग यानि वर्ही तो ये कुल 6 जीले हैं जिन से होकर के 23 गुजरती है थोस्तो सलिए आगे बढ़ते है एने rockets 33 सीमा वर्ती राज्योंके अध्योगिक छेत्रों को जोडने वाले 5 सीमा वर्ती जो छेत्र है उन सभी राज्यो कोड सीमा वर्ती है यह जो तो उधर से जो भी माल आता है तो वहां से एंट्री होके बाहरा को रहा होके हजारी बागवाला इन लाखों में पूरा राची खुल्टी रामगड होते हुए यह जाता है यह जिलो से गुजरती है तो नहीं ऑन ठीट्री जो है और यह जार्खन में पूर्ण रुप से वह विस्तार है अब इसमें इंपॉर्टेंट एक जिए ध्यान देना कि यह जो question है यह जो आप highlighted देख रहे हो यह सभी यह सभी asked question है यह सभी पूछा गया है किसी न किसी exam में यह सभी पूछा गया ठीक है यह भी पूछा गया है चलो तो अभी हमने ने डिसकस किया नेशनल हाइवे के बारे में अब यह जो जहारखेंड में कुल जो 25 नेशनल हाइवे यह सभी नेशनल हाइवे आपको पढ़ना होगा ये मैंनी पढ़ना ओगा यह यह उएवाब टु रीड इट बाई और से मैं सिर्फ यहां एनेश थाटी थरी आपको दिखाता हूं यह जो है यह जो एनेश थाटी थरी एप बरही से बहरागोरा परही हजारी बाग में बहरागरा पुर्वी सीग हुआ है तो हजारी बाग रामगड राची राइकले फरसावा देन पुर्वी सिंग्यों कुल 333.5 किल्यूमीटर इसकी लंबाई है ठीक है बाकी देखो एनेस टू है एनेस टू दिल्ली कोलकाता एनेस सिक्स कोलकाता हजीरा उसके अलावा जहारकण में विश्तार संबंधित जीले को यह याद हो जाएगा और वैसे भी इतना लंबा चोड़ा कुछ पूछेगा नहीं सेलेक्टिवी पूछेगा तो यह हो गया एनेस जो 32 मैंने बोला था एनेस 32 यह देख लो एनेस 32 जो है गोविनपूर से जमशेदपूर जाती है गोविनपूर धनबाद में पड़ता है तो इंडिया ने उसको नैशनल हाइवे का दर्जा दिया अब जो है हम लोग देखते हैं स्टेट हाइवे जो राज्य सरकार की मुवारी है राज्य सरकार ने जिसको बनाया है उस पे भी थोड़ा नर्जर डालते हैं यह आप देख सकते हो मैं आप है कूछ लेकिन उतना ख हो गया हम लोग ऐसे के बारे में पढ़े है कि लाज कि राज्धानी को जीला मुख्याले से जुडब्र वाली सड़के राश्टी एस राज्यांति राजमार कहला दिया यानि लाजरा नीवा राचि ऑन गया राची से जीला मुख्याले बाल लेती हैं सबसे लंबा जो राजकी राजमार्ग का दर्ज़र दिया जाता है स्टेट के द्वारा और राजकी राजमार्ग यानि स्टेट हाइवे को राज सरकार द्वारा देखा सबसे लंबा जो राजकी राजमार्ग है स्टेट हाइवे है जिसकी लंबाई 183 किलोमेटर है और यह एक्जाम में पूछा हुआ है आपको याद करना भी आसान है क्योंकि 24 जीले जारकार में खूल है और 24 इसमें स्टेट हाइवे भी याद रखना और नेशनल हाइवे में कै स्टेट में दिस्टिक 24 है और केंदर सरकार एक है तो 25 नेशनल हाइवे है और 24 स्टेट हाइवे है कुल लंबाई आपको याद करना है 183 किलोमेटर है वह जब धीर दिर आप सेट बनाओगे 10-15 सेट मॉक्टेस 30-40-50 सेट बनाओगो तो आपको सब कुछ याद हो जाएगा 183 जो है किलोमेटर 83 किलोमेटर है जो सबसे लंबा है अब जहारकन में प्रमुख रूप से राज की राजमार के उनका उनको भी देख लेते हैं प्रमुख राज की राजमार कौन सा है प्रमुख की बात कर रहा है तो सबसे पहले प्रमुख में आ जाता 24 स्टेट हाइवे नंबर 24 इसकी लंबाई 183 किलोमेटर है जो हमने बात किया यह मार्ग है जो है दुमका काठी कुंडा काठी कुंड गोपी कांदार आमरा पारा बरहेट साहइब गंज मार्ग में है स्टेट हाइवे 25 जो है मुसार महुवाडान नेतरहाट विश्वनपूर इसकी लंबाई 182 है स्टेट हाइवे 28 पोडरमा जमुआ तुंडी गोमिनपूर 156 किलोमेटर स्टेट हाइवे 21 देवगहर जामतारा रूप नारायन पूर 155 स्टेट हाइवे 30 जुम्री गिरिडी बंगाबाद मदोपूर इसके किलोमेटर नहीं लिखावा ठीक है तो यह हो गया अभी क्या हमने डिसकस किया स्टेट हाइवे और नैशनल हाइवे सड़क में ही अभी है अब सड़क में ही आ जाते हैं एक इंटरनाशनल अभी हमने नैशनल की बात की स्टेट की अब कुछ ऐसा भी है कि इंटरनाशनल हो जैसे पकिस्तान नेपाल बंगलादेश इधर उधर जाने का तो थोड़ा नज़े डालते हैं तो अंतरास्टी राजमार के बारे में इंट द्वारा प्रस्तावी 63,500 किलोमेटर लंबा अंतरास्टी राजमार छार्खन राज के बरही से भी गुजरेगा तो इंटरनाशनल मार्ग एक बनने वाला जो प्रस्तावीत है जिसकी लंबाई कुल 63,500 है वो कहां से गुजरेगा छार्खन राज के बरही से भी गुजरेग भारत में इस राजमार की लंबाई 2680 किलोमीटर प्रस्तावित है इंडिया में इसकी लंबाई 2680 किलोमीटर है जो कौन-कौन से सिटी से गुजरेगा अमरित्सर, दिल्ली, आगरा, कानपूर, कौनकाता से धाका तथा आगरा, गवालियर, हैदराबाद, बैंगलो, बैंगलो, धनस्कूटी और परहिस जारकन को काठमांडू से जोड़ा जाएगा तो ये इंटरनाशनल हाइवे की बात की गई है यह अंतराश्टिय राजमार्क, एशियाई राजमार्क को यूरोपी अंतराश्टिय राजमार्क से जोड़ेगा तता सिंगापूर्थ, हाइलेंड, मयानमार, बंगलादेश, भारत, पकिस्तान, यह तुर्की से भी होकर बुज़रेगा यह ठीक है यह आप पढ़ने ना कुछ खास वैसे इंपोर्टन नहीं है इसमें पुछ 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 जाने लाएक इंपोर्टन नहीं लेकिन फिर भी आप अगर पढ़े रहेंगे ध्यान रहेगा अगर पूछ दिया जाता है तो कम से कम आपको कुछ आइड राष्टी राजमार की बात कर रहा हूं जिसको हम लोग इंगलिष्ण वोल थे एन-च नैशनल हाईवे अब यह स्टेट हाइवे में जो यह दियावा सिक्स हंड़ेड सिक्स थाउजन एट हंड़ेड किलो मिटर अब यहां पर थोड़ा भी विवाद है इसको स्टार मार्क में करता हूं और यह जो आंसर है विवाब करिद दो तीन बूक में आप देखेंगे तो यह चछहाजार आठ सो असी किलो में नहीं हैं किसी में आप पाएंगे छी 실शी किलो में अगर आप गूगल करेंगे अभ ही प्रेजेंटली में मैंने बूगल किया 802 किलो मीटर अगर आप गूगल करेंगे अभी प्रेजेंट ली में मैंने गूगल किया इसको तो गूगल में आपको मिलेगा यह एक सेकने बताता हूं गूगल में कितना मिलेगा कि गूगल में है 2711 किलो मेटर कितना है एकॉर्डिंग टू गूगल 2711 किलो मेटर तो यह तो लेटेस्ट अपडेट है अब मैंने काफी रिसर्च किया इस वे राजकी राजमार्ग और यह अभी तक मुझे कुछ खास इसमें प्रगती नहीं मिले क्योंकि राजमार्ग जो परिवहन की वेबसाइट है कोई वेबसाइट एक्जिस्ट नहीं करती ह जारकन सरकार के किसी भी वेबसाइट में यह अपडेट नहीं किया हुआ है तो थोड़ा भी परिशानी है लेकिन चुकि आप सभी बहुत सारे लोग है जो देखते हैं इस वीडियो को तो मैं चाहूंगा कि अगर आपके पस कोई सोर्स है या आपके पस कोई जनकारी है तो फिलहाल इसको दो आप्शन मानके चलते हैं एक छे हजार आठ सो असी को मानके चलते हैं बेस्ट आप्शन दूसरा मानके चलते हैं 2711 और 1886 यह तीन तीन मानके चलते हैं ठीक है इसको तीन मानके चलते हैं तो यह बात रही उसके बाद जीला सड़क जीला सड़क चार हजार टोटल हो जाएगा आपका जो हमने देख लिया अब दोस्तों चलते हैं यह हो गया अब थोड़ा रेल परिवहन पर नजर डालते हैं रेल परिवहन क्या है जार्कन में रेलमार्क की को लंबाई जो है 133 किलोमेंटर है जार्कन में सबसे पहले जमशेद्पूर से हावड़ा तक रेलवे लायन करो हैं Orig as पूरुमध रेलवे जोन East Central Railway इसको इंगलीशन बोलते हैं दूसरा है दक्षिन पूर्वी रेलवे जोन जिसको South Eastern Railway कहते हैं दक्षिन पूर्वी रेलवे का नाम बंगाल नाकपूर रेलवे भी है अब जो रेलवे जोन है पूर्व मध रेलवे जोन जिसका मुख्याले हाजी पूरे दूसरा है दक्षिन पूर्वी रेलवे जिसका मुख्याले कोलकाता पड़ता है अब जैसे जहारकड को दो railway zone में डिवाइट किया गया इसके अलावक जहारकड में तीन rail mandal भी है पहला rail mandal धनबाद है दुसरा राची और चकरदरपूरू धनबाद मंडल कुरूमध railway zone के अंतरगाद आता है यानि यह पूरूमध East Central railway के अंतरगाद आता है जबकि नाची और चकरधरपूर जो दक्षिन पुर्वी रेल जोन के अंतरगत आता है। केंद्री रेल वे बिद्धूती संगठन बिद्धूती करन संगठन के शाखा भी है। तो यह अभी तक हमने देखा उसके बाद एक दो और फैक्ट है वो देख लेते हैं। जारकन राज में प्रस्तावित रेल पर योजनाय निम्न है कोडर्मा गिरेडी कोडर्मा हजारीबग रांची देवगर दुंकास रामपूरहाट लोहर्दगा रांची टोरीच चेत्र और तीसरा है कोडर्मा सिलाया। इसमें से जो यह जो लोहर्दगा रांची का है शायद मैंने कुछ दिन पहले यह निउस पेपर मैं पढ़ा था शायद सच है यही मैंने ध्यान नहीं दिया होगा लेकिन शायद यह ऑपरेशनल हो गया तो यह एक बार कर लिजेगा तो यह हो गया अभी हमने साड़क परिमहन और रेल परिमहन के बारे में देखा अब हम लोग देखते हैं दोस्तों वाईव परिमहन बात कर लेते हैं वाईव परिमहन में भी ज्यादा कुछ है नहीं धारकन राज में वाईव परिमहन जो है धारकन में सबसे पहले 1941 में 1941 में रांची में हवाई अड का नाम बिर्सा मुंदा हावाई अड़ा है चकुलिया जम्षेदपूर हजादी बाग तथा पोकारों में लगू श्रेनी का हावाई अड़ा उपलब्ध है छोटा मोटा हावाई अड़ा उपलब्ध है राची और जम्षेदपूर में उडियन तथा ग्लाइडिंग की तो यह हो गया एक शॉट में इन शॉट एक बर हम लोग कुछ जो अनितत भी अगर कुछ जुड़ा हुआ है धरकन राज में राथी बुकारों को एक्सप्रेस से जोड़ने है तू अगामी वित्यवर्स में पी-पी-पी मोड पर योजना का प्रारहंब किया गया है पी-पी क्या होता है पॉब्लिक प्राइवट पाटनर्सिप सिंय पभी पैसा होगा अब कि होता हॉग का पैसा होगा पराल असके सरकार के प्यसा होगा इन दोनोगी पैसे से जो युं आ वो मोडर मौ को थे सरकार द्वारा एक को लीडोर नप्रस्टावित इन का थे जिसकर जमशेदपूर धनबाद एवं राची को जोड़नी है तो छे लेन एक्सप्रिस्वे का निर्मान कर गोल्डेन ट्राइंगल अस्थापित किया जाना है तो यह अच्छा लेन वाला जो रोड़ प्रस्तावित है जमशेदपूर धनबाद और राची को जिससे की एक ट्राइंगल बन जाए गया तो वही ट्राइंगल यहां गोल्डेन ट्राइंगल की बाते हो रही है अब शायद काम भी चला हुआ ठीक है तो यह दोस्तों हुआ अभी क्या हमने दे देखा वायू परिवहान रेल परिवहान और सड़क परिवहान यह हमने कम्प्लीट देख लिया अब हम लोग चलते हैं सेट बनाते हैं और चेक करते हैं आपका नॉलेज जार्खन राज में कुल राष्टिये राजमार्ग की संख्या कितनी है यहां बात हो रही है नैशनल हैवे की तो नैशनल हैवे मने बता था 24 जीले है प्लस एक केंद्र सरकार के त्वारा दिया गया ऐसा ट्रिट से तो टोटल 25 इसका आंसर हो जाएगा बी दूसरा है राज जार्खन राज में राष्टिये राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है तो यह है 2661.8 किलो मिटर अगर आप्शन में नहीं मिले तो आप 2662 किलो मिटर आप मार देना जार्खन राज का सबसे लंबा राष्टिये राजमार्ग लंगेस्ट नैशनल हाइवे कौन सा है तो यह है NS33 NS33 लंगेस्ट नैशनल हाइवे है राष्टिये राजमार्ग यानि नैशनल हाइवे 33 जार्खन राज में कितने जीलों से होकर गुजरती है छे जीलों से होकर गुजारती है कौन-कुन जीले एक बर फिर से रिपीट करता हूँ बरही से खुलती है हजारी बाग जीला में बरही से निकलने के बाद आती है रामगड चली पांचवान नमर कोशन देखते दोस्तों पांचवान क्या करता है जारखन राज में राजकी राजमार की कुल लंबाई कितनी है तो जैसा मैंने यह बताया और डी की राजकी राजमार की यह काफी कंफ्यूजिंग कोश्चन होगि आप तक का कम से कम मैंने इसमें एक घंटा बरवात किया इसको रिसर्च करने में फिलहल अगर ऑप्षन के अधार पे जाया जाती यह ऑप्षन नमर 20 का सही आंसर होगा 1886 लेकिन मैंने बताया कि यह सही मतलब कंफर्म नहीं कर रहा हूं कि गूगल में मैंने बताया आपको 2711 किलो मिटर है अगर आप कोई और स्पर्धा की बुक देखेंगे तो उसमें आपको 1886 मिलेगा जबकि उड़ान पॉब्लिकेशन में आपको यह 688 किलो मिलेगा आपको उरान में जबकि क्राउन में भी यह 1886 के आसपस है यह बला है तो अब डिपेंड करता है ऑप्शन क्या दिया गया है या फिर कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है तो यह सभी धियान में रखते हुए इसको आंसर मारना है अगर कोई भी मेरे पढ़िया जुद्दम सबूत के साथ में कुछ पता है उनको कितना किलोमेटर है स्टेट हाइवे की बात हो रही है अगर उनको पता है तो प्लिस कंफर्म कमेंट करके कंफर्म करें ताकि मेरे साथ साथ सारे लोगों को पता चले ठीक है दोस्तों तो फिलाल ऑप्शन के आगे बढ़ते हैं अगला कोशन की तरफ अगला कोशन है दोस्तों अगला कोशन क्या कहता है जार्खन राज का सबसे लंबा स्टेट हाइवे कौन सा है जैसे मैंने बताया थे जार्खन में 24 जिले हैं और स्टेट हाइवे नंबर 24 ही सबसे लंबा है ठीक है चलिए अगले क कुछन है राच्छी इस्थीत हवाई अड़ा नाम क्या है इसका आँसर वोगा उन्दा हवाई अड़्ा बिर्सा मुंडा हवाई अड़ा जो है राची में इसथीत सलेड़ी सात कोशिण हो गया और इस हौना को ऐट्थ नम्ब्र कोॉश्चन देखते है एट्थ नम्मर कोश्चन है नीमन में से कौन सा राष्टिय राजमार गयानी नेशनल हाइवे केवल ज्ञारखन में ही विस्तारीत है तो ये मैंने बताया था आपको कि नेशनल हाइवे 33 और नेशनल हाइवे 100 ये दोनों जो है सिर्फ और सिर्फ ज्ञारखन में विस्तारीत ह अशिया तथा सुदूर पुर्वार्थिक सहयोग द्वारा प्रस्तावी अंतरास्टी यह राजमार का धार्खन में किस अस्थान से गुजरने का प्रस्ताव है तो यह बताया था मैंने आपको कि बरही बरही से गुजरने का प्रस्ताव है बढ़ी हजारी बाग में पड़ता है यह देखो दिखा देता हूं आपको अंतराश्टी देखो यह जो अंतराश्टी है यहां पे आप ध्यान दो जो जहां गया कहा जार्खन में बरही से कट मांडू जोड़ेगा यानि बरही जहारखन का बरही इसमें एड़ होगा ठीक है यह हो गया अब नेक्स्ट कोश्चन क्या है गैशन कोश्चन दीखते हैं जहारखन से सम्बंधिद एक प्रमुख railway जौन पूरुमध का मुक्याले कहां यो बताया था था कि जहार्खन में दो racisture था धीक है पहला मैंने बता थे जो रहा जिसका मुझाले जो है मुख्याले हाजी पूर में है कן को फिक तो इसका आंसर क्या होगा इस पूरुमध रेलवे जोंगा आंसर हो जागा हजीबूर। चलो अब रेलवे जोन के बारे में अब्द को आ गया झारकंड से समबंधित एक प्रमुख रेलवे जो दक्षिन पूर्वी रेलवे का मुख्याल है कहां तो तीन रेल मंडल से भी कुश्चन था वो भी देख लेता है फट अफट निम्निवे से कौन सा रेल मंडल जार्खन राज में है तो धनबाद राची चकडरपूर ये तीनों जो रेल मंडल फटन हो जोन के अंतरगाट आता है और ये भी मैंने बता था और पाकि दोणों जो है जो छक्रदहर पूरा राची ये दोनों पूरे प्रेश där रेलर आंतरगाट गता आता है तो यह दचिन पूर रेल्वे के अंतर गता आता है और इसका मुख्याले दचिन पूर्ड जोन का मुख्याले कॉल गता है चलिए लास्ट कोश्चन आज का देख लेते हैं तुट नहीं दो तीन पॉज़ियं चलो छे कॉश्चन फट पड़ ले हैं जो चारकन का चकरदरपूर रेलवे मंडल नीम्न में से किस रेलवे जोन के अंतरगत आता है जिसका मुख्याल है कोलकता में है ठीक है जारखन में नीम्न में से किस अस्थान पर कंटेनर टर्मिनल का डिको है यह बताया था जमशेदपूर 17 नमबर कोशन है जारखन में नीम्न में से किस अस्थान पर केंदरिये रेलवे बिद्धूती करन संगठन की शाखा इस्थीत है यह राची में जारकन में सरपर्थम किस अस्थान पर हवाई अड़ा का निर्मान किया गया 1941 में राची में किया गया था विर्सा मुंडा हवाई अड़ा राची में इस्थीत हवाई अड़ा का क्या राम है विर्सा मुंडा हवाई अड़ा आपके लिए निर्मान किया गया था यह मैं बता चुका नाइटीन फुर्टीवन यह तो लाइक करना सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के शेर किजिएगा थांक्यू को सजेशन हो तो कमेंट करके दे सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग अगले विद्टे मिलते हैं तक त